चलिए शुरुआत करते हैं आज के न्यूज़पेपर की। पहली न्यूज़ हम देखेंगे पीआईबी की वेबसाइट से। पीआईबी में 27 फरवरी की यदि हम न्यूज़ देखें तो कोई ख़ास न्यूज़ नहीं आई है। एक चीज़ हम देखेंगे जो कि हमारे न्यूज़ ऑफ पर्सपेक्टिव के व्यू से सही है, वो है पीएम गति शक्ति, क्योंकि इसका उल्लेख बजट में भी किया गया है। तो डीपीआईआईटी पीएम गति शक्ति पर बजट के बाद पहला वेबिनार आयोजित करेगा। ठीक है, मतलब कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से ये वेबिनार आयोजित होने वाला है। तो पीएम गति शक्ति से रिलेटेड कुछ फैक्ट है, इसको हम एक्सप्लेन कर लेते हैं, डिटेल में देख लेते हैं। तो क्या होता है, इंडिया की पचहत्तरवें नंबर की इंडिपेंडेंस डे के दिन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने अनाउंस किया था कि centre will launch PM Gati Shakti master plan. ठीक है, 100 lakh crore project for developing holistic infrastructure. अब इंफ्रास्ट्रक्चर के अंतर्गत क्या-क्या चीज़ हो सकता है, मान के चलिए ये इंडस्ट्री है और ये मार्केट है। इंडस्ट्री और मार्केट को जोड़ने के लिए सड़क चाहिए, ठीक है। इसके अलावा पैसों के लेन देन के लिए बैंक चाहिए, तो बैंक के लिए हमें बिल्डिंग बनाना है, इंफ्रा सड़क के लिए हमें पुल बनाना है, और भी जो अन्य कार्य हैं वो सब इंफ्रास्ट्रक्चर के अंतर्गत आ जाते हैं, सर्विस सेक्टर के अंतर्गत। तो पीएम गति शक्ति मास्टर प्लान की बात करी जा रही है 100 लाख करोड़ प्रोजेक्ट की, ताकि होलिस्टिक इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा डेवलपमेंट हो सके। आगे बताया जाता है प्रधानमंत्री की स्पीच में, the project as a source of employment opportunities for the youth in future. इसके अलावा आजकल के जो बेरोजगार युवक लोग हैं उनको यहाँ से रोजगार मिलेगा। In the coming days we will launch PM Gati Shakti plan, a hundred lakh crore national infrastructure master plan है, which will make a foundation for holistic infrastructure and give an integrated pathway to our economy. ऐसा नरेंद्र मोदी के द्वारा घोषणा करी गई थी। अब यदि हम बात करें इसके फोकस वाले एरिया के, तो नरेंद्र मोदी का कहना है Gati Shakti plan will help raise the global profile of local manufacturers. मतलब कि यदि मैं स्टील की कोई छोटी मोटी प्रोडक्ट बनाता हूँ, मान के चलिए मैं रेल की पटरी बनाता हूँ, मेरी कंपनी है, तो मुझे ग्लोबल प्रोफाइल कैसे करके मिलेगी, इसके लिए इसमें फोकस किया जाएगा। इसके अलावा help them compete with their counterparts world wide. अब जब मेरा इंफ्रास्ट्रक्चर मुझे सस्ती सेवाएँ देगा तो मैं वर्ल्ड लेवल पर अपने प्रोडक्ट को कम्पीट करा पाऊँगा, कंपटीशन दे पाऊँगा। It also raises possibilities of new future economic zone. इसके अलावा बताया जाता है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने ये भी कहा था कि इंडिया को आज ज़रूरत है इंक्रीज़ करने की मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपोर्ट। मतलब कि एक्सपोर्ट कब बढ़ेगा? जब हम ज़्यादा चीज़ों को बनाएंगे। Every product that is sold globally from India is attach to India, which is why I am saying that every product of yours is brand ambassador for India, ऐसा उनका कहना था। बात बताई जाती है PM Gati Shakti targets to cut logistics cost, मतलब माल की एक जगह से दूसरी जगह जो ढुलाई है उसकी जो कीमत है, उसका जो भाड़ा है, उसको हम कैसे करके कम कर सकते हैं। इसके अलावा increase cargo handling capacity, cargo के माध्यम से जो हम माल की ढुलाई करते हैं अब 100 किलो की जगह हम 500 किलो करेंगे। And reduce the turn around time. The plan aims to lend more power and speed to project by connecting all concern department on one platform. बताया जा रहा है कि जो अलग-अलग प्ले, अलग-अलग डिपार्टमेंट हैं उनको हम एक ही प्लेटफार्म पर लेके आएंगे। इसके अलावा ज़्यादा से ज़्यादा हम पावर सप्लाई करेंगे, ऐसा पीएम गति शक्ति के अंतर्गत टारगेट रखा गया है। इसमें बताया जाता है it will help in fulfilling the ambitious target set by government for 2024-25, जिसमें इंक्लूड है expanding the length of national highway network. जो हमारे नेशनल हाईवे हैं, आज यदि आज की कंडीशन में 10 हैं तो हम उसको 20 करेंगे, ठीक है। टू दो लाख किलोमीटर लंबाई कितनी करने वाली हैं, 2 लाख किलोमीटर इनकी लंबाई होगी। इसके अलावा creation of more than 200 new airport, heliport and water aerodromes, ये सारी चीज़ें इसके अंतर्गत बनाई जाएंगी। इसके अलावा it also aims to have 11 industrial corridor and 2 new defence corridor.
इसी के अंतर्गत हम 11 इंडस्ट्रियल कॉरिडोर का निर्माण करेंगे और दो ठो न्यू डिफेंस कॉरिडोर का निर्माण करेंगे। एक रहेगा तमिलनाडु में और जो अदर है वो उत्तर प्रदेश में बनने वाला है। Extending 4G connectivity to all villages is another aim. इसके अलावा हमें हर गांव तक 4G connectivity पहुंचाना है। एडिंग 17,000 kilometre to the gas pipeline network is being planned. इसके अलावा 17,000 किलोमीटर की गैस पाइपलाइन बिछाने का भी काम इसमें किया जाएगा। Gati Shakti plan involve the creation of common umbrella platform through which infrastructure project can be planned and implemented with coordination between various ministry या फिर department on a real time basis. तो ये थी पीएम गति शक्ति के बारे में कुछ बेसिक फैक्ट। वर्ल्ड जियोग्राफी वाले हिस्से को हम काफ़ी दिन से डिस्कस नहीं कर पा रहे थे, आज से हम उसको कंटिन्यू करते हैं। तो हमने सहारा रेगिस्तान के बारे में कुछ फैक्ट देखे थे। इसके अलावा हमने फैक्ट देखा था डेजर्ट क्या होते हैं, कैसे इनका निर्माण होता है, ये तो हम जियोग्राफी वाले हिस्से में देख लेंगे, लेकिन डेजर्ट से रिलेटेड कुछ कुछ बेसिक फैक्ट हम देख चुके थे। फर्स्ट नंबर पे हमने सहारा डेजर्ट को कवर किया था। आज हम कवर करने वाले हैं ऑस्ट्रेलियन डेजर्ट को। ये ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप आप देख रहे हैं, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलिया में Tanami desert, Simpson desert, Great Sandy desert, Gibson desert, Great Victoria desert, ठीक है। ये कुल मिलाकर के पांच डेजर्ट यहाँ पर बताए गए हैं। यही शामिल होते हैं हमारे ऑस्ट्रेलियन डेजर्ट के अंतर्गत। और भी यहाँ पर छोटे-छोटे नाम दिखाए गए हैं, जैसे कि स्ट्रेजैक डेजर्ट और स्टर्ट स्टोनी डेजर्ट, लेकिन यहाँ पर जो है उनको मैप के माध्यम से दर्शाया नहीं गया है। गिब्सन डेजर्ट की बात करें तो ए सेंट्रल ऑस्ट्रेलियन डेजर्ट इसको माना जाता है। अब गिब्सन को हम ढूंढते हैं, ये रहा अपना गिब्सन डेजर्ट। सेकंड नंबर पे बताया जाता है ग्रेट सैंडी डेजर्ट के बारे में, नॉर्थ वेस्टर्न ऑस्ट्रेलियन डेजर्ट। ये नॉर्थ और वेस्ट की तरफ में है। कौन सा आपका? सैंडी डेजर्ट। मतलब नॉर्थ की तरफ जाओगे आप और पश्चिम की तरफ जाओगे ऑस्ट्रेलिया के, तो ये ग्रेट सैंडी डेजर्ट, ये नॉर्थ वाली डायरेक्शन हो गई और ये पश्चिम वाली डायरेक्शन हो गई। इसके अलावा Great Victoria Desert, the sixth largest desert in the world by area, located in south central Australia. इसके अलावा सिम्पसन डेजर्ट है, सेंट्रल ऑस्ट्रेलियन डेजर्ट है, लिटिल सैंडी डेजर्ट ये पड़ता है पश्चिम की तरफ में। Strzelecki desert, Tanami desert, western desert, इसके अलावा रंगीपुर डिजर्ट। अब हम चलते the hindu की तरफ और देख लेते हैं मेन मेन खबरों को। तो पहली जो न्यूज़ आई है वो यूक्रेन की तरफ से एक बयान आया है कि यूक्रेन तैयार है बातचीत करने के लिए। ऑन द फोर्थ डे, तो चार दिन हो चुके हैं रसिया और यूक्रेन के युद्ध के, रशियन अटैक के चार दिन हो चुके हैं। तो संडे के दिन द यूक्रेनियन प्रेसिडेंट्स ऑफिस की तरफ से ये कहा गया है कि negotiations between Kyiv and Moscow would be held on the Belarusian Ukrainian border. ये कहाँ पर ये नेगोशिएशंस होने वाले हैं? बेलारूस और यूक्रेन के बॉर्डर पर। The negotiator would meet without pre conditions, ऐसा ऑफिस की तरफ से स्टेटमेंट आया है। President Volodymyr Zelensky said he was willing to try talks with Russia but was exceptional, मतलब नॉट इजी। बातचीत के लिए तो तैयार हैं लेकिन ये कोई आसान बात नहीं है, ऐसा उनकी तरफ से कहा जाता है। अब इंडिया की क्या भूमिका है, इंडिया क्या किस टाइप से स्टेप ले रहा है दोनों देशों के बीच में यदि युद्ध हो रहा है तो उसको लेकर के ये न्यूज़ आई है। इंडिया इंगेज है with all parties on Ukraine, ऐसा फॉरेन सेक्रेटरी की तरफ से जवाब आया है। Shringla says nation has direct interest in the region, dialogue only way forward. India has every reason to contribute in resolving Ukrainian conflict, Foreign Secretary Harshvardhan Shringla said on Sunday. ठीक है, हमारी तरफ से ऐसा कहना है कि देखो हम कंट्रीब्यूट करेंगे ताकि रिजोल्व हो सके Ukraine conflict. Addressing a special briefing on crisis and its humanitarian dimension, Mister Shringla said India believed dialogue between the warring sides was the only way ahead. Next news हम देखने वाले हैं यमुना रिवर से रिलेटेड। इसमें वेयर्स, वियर्स से रिलेटेड कुछ बातें बताई जाती हैं। यमुना रिवर पर देखिए कई सारे जो नाले हैं ना, जो ड्रेनेज है, अपने गंदे पानी को यमुना रिवर पर छोड़ते हैं दिल्ली में। इसलिए दिल्ली की यमुना रिवर का पानी इतना ज़्यादा पॉल्यूटेड हो गया है कि वहाँ पर आप नहा भी नहीं सकते हो। सरकार की तरफ से कुछ प्रयास किए गए हैं, जो नाले हैं वहाँ पर कुछ-कुछ बांध बनाए गए हैं, उनके पानी को कंट्रोल करने की कोशिश की गई है। इसी के चलते चलते बताया जाता है कि जो बीओडी है बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड, उसमें इम्प्रूवमेंट देखने को मिला है। इसके अलावा डिक्रीज हुआ है amount of other pollutant as well as. A report shows that there is a drastic reduction in suspended solid after the construction of temporary weirs, मतलब बांध, टेम्पररी कुछ बांध बनाए गए हैं जो कि इस प्रकार के गंदे पानी को कम करने की बात होती है। यहाँ total suspended solids went down from एक सौ छियासठ milligram per litre in Rithala to just 49 milligram per litre in Rohini sector 15 area की बात यहाँ पर करी जाती है। There is a substantial reduction in ammonium content in the waste water as test found in ammonium to be 26 milligram per litre in Rithala और 18 ग्राम मिलीग्राम इन रोहिणी सेक्टर 15, ऐसा गवर्नमेंट की तरफ से कहा जाता है। अब यदि हम यमुना रिवर की बात करें तो यमुना रिवर ओरिजिनेट होती है यमुनोत्री ग्लेशियर, कहाँ पर? South west slope, south west slope या फिर बंदरपूंछ पीक। स्लोप का मतलब होता है ढाल से, या फिर बंदरपूंछ चोटी in Mussoorie range of the lower Himalayas. Lower Himalayas की बात कर रहे हैं और मसूरी रेंज की हम बात कर रहे हैं। Flows along state of Uttarakhand, Himachal Pradesh, Haryana, इसके बाद इंटर कर लेती है Delhi and merge with the Ganga. कहाँ पर मिलती है जाकर के ये? त्रिवेणी संगम इलाहाबाद प्रयागराज में। बताया जा रहा है the largest tributary of Ganga in the northern plains. Northern plain में यदि हम बात करेंगे तो गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी है Yamuna. Its main effluent, its main effluent in upper reaches is the Tons, which also rises from the Bandarpunch glacier. इसकी जो मेन सहायक नदी है ना यमुना की, वो है टॉन्स, जो कहाँ से राइज होती है? बंदरपूंछ ग्लेशियर से राइज होती है। इसके बाद ये ज्वाइन कर लेती है Yamuna. It join the Yamuna below Kalsi before the latter leave the hills. यदि हम यमुना की टोटल लेंथ की बात करें तो 1376 किलोमीटर इसकी लंबाई बताई जाती है। बताया जा रहा है it create the highly fertile alluvial Yamuna Ganga Doab region between itself and the Gangas in the Indo Gangetic plain. तो ये बहुत ही उपजाऊ मैदान का निर्माण करती है। The cities of Baghpat, Delhi, Noida, Mathura, Agra, Firozabad, Etah, Hamirpur, Allahabad lie on its bank. कौन कौन से महत्वपूर्ण शहर हैं जो इसके किनारे बसे हुए हैं, ये बात यहाँ पर बताई जाती है। जो dark blue red blue colour देख रहे हैं आप, यही है यमुना रिवर। जैसे कि कौन कौन से शहर मेन मेन हो गए, नई दिल्ली, आगरा, इधर से भिंड भी इसके पास में हो गया, ठीक है, और ये हो गया बांदा, और फिर लास्ट में जाके इलाहाबाद। इलाहाबाद में त्रिवेणी संगम है, यहाँ पर ये गंगा से जा कर के मिल जाती है। देखिए, सरकार की तरफ से इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी को बढ़ावा देने के लिए कौन-कौन से प्रयास किए जा रहे हैं, इस पर यदि हमें लिखना है, यदि हमें कोई जानकारी शेयर करना है, जानना है, तो ये न्यूज़ हम देख सकते हैं। Government to launch electric vehicle guide book for R W S today, will guide residents on charging electric vehicles. और ये गाइड करेगी रेसिडेंट्स को on charging electric vehicle. To encourage the use of electric vehicle, electric vehicle के उपयोग को आप कैसे करके इनकरेज कर सकते हो, तो इसके लिए दिल्ली गवर्नमेंट क्या करने वाली है, लॉन्च करने वाली है एक residential electric vehicle charging guide book on Monday, for which it plans to rope in R W S to help promote home charging of electric vehicle. इससे एक चीज़ और है कि आप घर में ही कैसे करके अपने इलेक्ट्रिक व्हीकल को चार्ज कर सकते हैं, इसकी जानकारी आपको पूरी तरह से हो जाएगी। The guide book which has been developed by the Dialogue and Development Commission of Delhi, तो इसको किसके द्वारा डेवलप किया गया है, डीडीसी के द्वारा, in collaboration with World Resource Institute India, seeks to simplify and enable the adoption of electric vehicle charging in all types of residential areas in Delhi. तो जहाँ भी जैसा भी रेसिडेंशियल एरिया है वहाँ पर हम इलेक्ट्रिक व्हीकल को कैसे करके चार्ज कर सकते हैं, इसके लिए ये गाइडलाइन का काम करेगी। डीडीसी के चेयरपर्सन हैं जस्मीन शाह, उनका कहना है R W S across Delhi have expressed their interest to the Delhi government for joining the electric vehicle revolution. तो ये जो गाइड गाइड बुक है will facilitate the journey and enable people to access electric vehicle charging point in colonies all over Delhi. तो ना केवल आपको चार्जिंग स्टेशन में जाने की ज़रूरत है, आपको जो है एक कॉलोनी से दूसरे कॉलोनी में भी आप अपनी गाड़ी को चार्ज कर पाएंगे, क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम चार्जिंग को लेकर के ही होती है।
आगे बताया जा रहा है, गवर्नमेंट का कहना है document guides residential societies in understanding the importance of electric vehicle charging. इसके अलावा detail and the process involve in planning, installing and managing electric vehicle charging station in the parking space of societies. इसके अलावा इसमें कुछ कुछ चीज़ें जैसे कि लैक ऑफ स्पेस, कुछ कंसर्न यहाँ पर बताई जाती हैं, लैक ऑफ स्पेस। अब मेरे, मुझे मेरे घर में ये सिस्टम लगाना है तो घर में जितनी जगह ही नहीं है कि मैं उसको लगा पाऊँ। इसके अलावा कैपिटल इन्वेस्टमेंट, उसके लिए पैसा भी चाहिए। इसके अलावा पावर लोड मैनेजमेंट, कितनी पावर देना है, कितनी पावर अपने घर में आ रही है। इसके अलावा and share the best practices for R W S. As a part of its policy on an electric vehicle, the government said it will encourage all residential societies in the capital to join hand with them in promoting electric vehicle by adopting electric vehicle charging in their residential societies. इस पॉलिसी का उद्देश्य है इम्प्रूवमेंट लाना दिल्ली की एयर क्वालिटी में, इसके साथ साथ में हेल्प करना सिटी के इलेक्ट्रिक व्हीकल रीच 25% of new vehicle registration by 2024। 2024 तक 25% व्हीकल ऐसे रहेंगे जो कि इलेक्ट्रिक से चलने वाले हों। इसके बाद वाली जो न्यूज़ है वो हम देखने वाले हैं इंडिया और फ्रांस के रिलेशन को। डीआरडीओ और Safran to develop engine for aircraft. DRDO और सफरान मिलकर के, मतलब कंपनियां ही समझ लीजिए आप, दो कंपनियां मिलकर के एयरक्राफ्ट के इंजन को डेवलप करने वाले हैं। इंडिया और France to ink deal to develop 125 K N engine. 125 K N engine India और फ्रांस मिलकर के बनाएंगे फॉर इंडिजीनियस फाइटर सून। हमारे यहाँ खुद का इंडिजीनियस जो फाइटर है उसके लिए। इंडिया और France are close to conclude a deal likely in the next couple of month for the joint development of a 125 K N engine. इस इंजन का निर्माण करने वाले हैं इंडिया और रसिया मिलकर के। क्यों बनाएंगे इसको? ताकि इंडिजीनियस रूप से पांचवी जनरेशन का एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट, यहाँ पर हम इस इंजन को फिट करेंगे। Under development according to the defence official. बताया जा रहा है कोलेब्रेशन किस किस के बीच में होने वाला है, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, इसके अलावा फ्रेंच की इंजन मेकर कंपनी है सैफरान। तो पूछा जा सकता है कि सैफरान कहाँ की कंपनी है, न्यूज़ में क्यों है, क्या ये बनाती है।
दो दिसंबर 2021 में क्या हुआ था? Speaking at an event after M S Parly's visit on to India, Union Defence Minister Rajnath Singh had said a major French company will come to India and make the engine in strategic partnership with an Indian company. Rajnath Singh ने ऐसा कहा था कि रस, फ्रांस की एक कंपनी है, इंडिया आएगी, हमारे यहाँ पर वो क्या है, इंजन का निर्माण करेगी। और लास्ट ईयर क्या होता है, गवर्नमेंट ने इंफॉर्मेशन दिया था पार्लियामेंट में कि it is propose to develop indigenous engines for powering aircraft such as L C A, light combat aircraft variants और इसके वेरिएंट और इसके अलावा A M C A in association with the International Engine House. Parallel progress की बात करी जाती है, initial design of A M C A started way back in 2009 and is envisaged as a twin engine stealth aircraft with internal weapons bay, which has been developed for the first time and for which the design is complete as reported by the Hindu earlier. Next वाली जो न्यूज़ है वो हम देखने वाले हैं डल लेक से रिलेटेड। अब कोई ख़ास न्यूज़ तो डल लेक से रिलेटेड नहीं आई है, केवल उस डल लेक की खूबसूरती का पिक्चर दिखाया गया है जिसको आप देख सकते हैं यहाँ पर। कितना ये खूबसूरत व्यू है, आप देख लीजिए। पूरा सामने की तरफ पहाड़ी दिख रही हैं और कुछ घर बने हुए हैं। साफ सुथरे पानी में देखिए किस प्रकार से नावें चल रही हैं, बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है। Fair weather after several days of snowfall, Srinagar woke up to a bright lustrous day on Sunday. Tourists flocked to houseboat on the Dal Lake for ride against the enchanting backdrop of snowfall cloud mountains. Dal Lake के बा-, डल लेक के बारे में अब हम कुछ फैक्ट हैं उनको देख लेते हैं। Dal Lake, it is a lake in Srinagar, the summer capital of Jammu and Kashmir, India. तो जम्मू और कश्मीर की समर कैपिटल है श्रीनगर, वहीं पर इसकी लोकेशन है इंडिया में। It is an urban lake which is the second largest in the union territory of Jammu and Kashmir. ये शहरी क्षेत्र के अंतर्गत आने वाली झील है, ठीक है, जो कि सेकेंड नंबर की लार्जेस्ट है in the union territory of Jammu and Kashmir.
बताया जा रहा है it is named the lake of flowers, इसका नाम है lake of flowers, jewels in the crown of Kashmir, या फिर श्रीनगर की ज्वेल के नाम से भी इसको जाना जाता है। The lake is also an important source for commercial operation in fishing and water plant harvesting. दो चीज़ों के लिए इसको जाना जाता है, मछली, मछली उत्पादन के लिए और दूसरा वाटर प्लांट हार्वेस्टिंग। फॉरेन वाले पेज से एक न्यूज़ आई है U N H R C से रिलेटेड, ह्यूमन राइट, ठीक है, कमीशन से related, United Nations. U N H R C was reconstituted from its predecessor organisation the U N commission on human right. पहले U N commission on human rights के रूप में इसको जाना जाता था, बाद में इसको U N H R C कर दिया गया था। To help overcome the credibility deficit of the previous organisation. पिछले ऑर्गेनाइजेशन में कुछ कमियां थीं, तब जाके U N H R C ने अपना रूप ग्रहण किया था। हेडक्वार्टर की बात करें तो जिनेवा स्विट्जरलैंड में है इसका। कंपोजिशन के अंतर्गत the U N H R C has 47 members serving at any time with election held to fill, fill up seat every year based on allocation to region across the world to ensure geographical representation. इसकी मेंबर देशों की यदि हम बात करें तो 47 मेंबर्स हैं, सर्विंग करते हैं एट एनी टाइम। अब फिर with election held to fill up fill up seats every year, इसके बाद इलेक्शन भी होते हैं सीटों को फिलअप करने के लिए, ताकि हर हिस्से से इसमें लोग मेंबर बन सकें। Each elected member serve for a term of 3 years. यदि भारत इसके लिए सिलेक्ट हुआ है तो वो 3 साल के लिए इसका सदस्य रहेगा। Country are disallowed, disallowed from occupying a seat for more than 2 consecutive term. अभी मैं 3 साल के लिए ले लिया हूँ, ठीक है, फिर से यदि मुझे 3 साल के लिए चाहिए टू कंटिन्यू कंसेक्यूटिव ईयर के लिए, तो वो अलाउ यहाँ पर नहीं है। फंक्शन की यदि हम बात करें तो the U N H R C passes non binding resolution on human right issue through a periodic review of all 193 UN member state called the Universal Periodic Review. तो U N H R C ने पास करता है नॉन बाइंडिंग रेजोल्यूशन किस पर, ह्यूमन राइट इशूज़ को, through a periodic review, time time पे उसका रिव्यू करता है ऑल 193 यूएन मेंबर स्टेट, ठीक है, इनको कहते हैं the universal periodic review. It oversees expert investigation of violation in specific countries. Particular किसी कंट्री में यदि वायलेशन हो रहा है ह्यूमन राइट का तो उसको ओवरसी करेगा एक्सपर्ट इन्वेस्टिगेशन के माध्यम से।
न्यूज़ की यदि हम बात करें तो यूनाइटेड नेशंस ने कोलंबो के जो इफोर्ट हैं ह्यूमन राइट को लेकर के उसको हरी झंडी दिखाई है। आगे बताया जा रहा है न्यू न्यू रिपोर्ट ऐसे टाइम में आई है जबकि United Nation Human Right Council का फोर्टी नाइन्थ नंबर का सेशन आयोजित होने वाला है। अब बात ऐसी है कि वहाँ पर जो है ना काफ़ी ज़्यादा ह्यूमन राइट का वायलेशन हो, होते रहता है श्रीलंका में। अब श्रीलंका की कंडीशन ऐसी है कि वहाँ पर जो मेजॉरिटी है और जो माइनॉरिटी है, ठीक है, तो जो माइनॉरिटी के अंतर्गत तमिल लोग आते हैं ना, उनका वहाँ पर शोषण होता है, उनके अधिकारों का वायलेशन होता है, कुछ लोग गायब कर दिए जाते हैं तो मिल नहीं पाते हैं। इसके अलावा मिलिट्री के जो पर्सन हैं उनको राजनीति में एंट्री दी जाती है। इस, इस टाइप से वहाँ पर कार्यक्रम हो रहा है। तो इसी को लेकर के वहाँ पर जो भी ह्यूमन राइट की कंडीशन है, वायलेशन हुआ है, उसको लेकर के यूनाइटेड नेशंस में वाद विवाद हो सकता है। यही बात यहाँ पर बताई जाती है। The UN Human Rights Chief in a new report on Sri Lanka has pointed to setbacks to accountability for past human right violation and recognition of victims' rights. अब ये उसका टाइटल रखा गया है, या फिर आप कह लीजिए कि ये चीज़ बताती है कि पहले का भी वायलेशन हुआ था कि नहीं हुआ था, उसमें क्या-क्या कमियां हैं, ठीक है, ताकि अकाउंटेबिलिटी फिक्स की जा सके। जबकि राजपक्षा का जो राजपक्षे की जो गवर्नमेंट है ना, वो इफोर्ट लगा रही है कहा जाता है रिफॉर्म की तरफ। The latest report on Sri Lanka comes ahead of 49th session of UN Human Rights Council in Geneva beginning on Monday. तो ये जिनेवा में मंडे के दिन से ये इसकी शुरुआत होने वाली है। While there will be no resolution on Sri Lanka this session, ठीक है, जबकि हमें कोई भी प्रकार का रिजोल्यूशन देखने को नहीं मिलेगा कहाँ पर, श्रीलंका में इस सेशन में यदि हम देखें। An interactive dialogue on progress made by Sri Lanka in promoting reconciliation, accountability and human right is expected to be held during a week.
एक बात और यहाँ पर बताई जाती है कि ज़्यादा कुछ खास प्रोग्रेस हमको देखने को नहीं मिला है श्रीलंका में मानव अधिकारों के उल्लंघन को लेकर के। The High Commissioner is a deeply disturb by the general lack of progress. ज़्यादा कोई प्रोग्रेस हमको देखने को नहीं मिला है पास्ट ईयर में यदि हम देखें मोस्ट ऑफ केसेस। इसके अलावा active reversal of other which continue to indicate the inability and unwillingness of the government to prosecute and punish perpetrators of crime. Crime को जिन्होंने अंजाम दिया है उनके ऊपर किसी प्रकार का मुकदमा नहीं चला, ना ही उनको पनिशमेंट किया गया है। When state agent are the alleged perpetrators. अगली न्यूज़ हम देखने वाले हैं नेपाल से रिलेटेड। नेपाल ने पास कर दिया है कॉन्टेंटियस यूएस ग्रांट को। कॉन्टेंटियस वर्ड आया जिसका मतलब होता है विवाद, विवाद विवादास्पद। तो नेपाल के जो लॉ मेकर हैं उन्होंने संडे के दिन एडॉप्ट कर लिया है 500 मिलियन डॉलर यूएस ग्रांट को, ठीक है। Following street clashes between police और protester who are against the fund, जबकि यहाँ की जो जनता है इस फंड के विरोध में है, आप ये ग्रांट मत दीजिए इतने डॉलर की। Which have become a bone of contention between China and United State. और यहीं से कंट्रोवर्सी भी जनरेट हो रही है चाइना और यूनाइटेड स्टेट के बीच में। नेपाल ने साइन कर दिया है यूएस गवर्नमेंट की Millennium Challenge Corporation MCC pact in 2017 to fund infrastructure project, but its ratification had been in limbo. लेकिन इसका जो रेटिफिकेशन है, इसकी जो पुष्टि है ना, अभी वो कंफर्म नहीं हुई है। Because of divisions within political party including ruling coalition. मतलब कि कोएलिशन की जो गवर्नमेंट है उसके अंदर ही अंदर भी ये चीज़ कंफर्म नहीं हो पा रही कि हमें ऐसा करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। Major opposition came from Prime Minister Sher Bahadur Deuba's coalition partner including Maoist politician seen as traditionally close to China, who said it undermined Nepal sovereignty. अंदर ही अंदर क्या है, विरोधाभास है यहाँ पर। उनका कहना है कि चाइना हमारे यहाँ बिल्कुल इंटर करते जा रहा है, हम उसके ऊपर डिपेंड होते जा रहे हैं, ऐसा है यहाँ पर कहना। कंप्रोमाइज़ की बात करी जाती है, as part of compromise Sunday's vote came with an interpretive declaration, ठीक है।
Stipulating that Nepal will not become part of any strategic military or security alliance, including the Indo-Pacific strategy of United States. Explainer वाले पेज से हम समझने की कोशिश करेंगे कनाडा के डिजिटल सर्विस टैक्स के बारे में और यूएसटीआर के अपोजिशन के बारे में। What is the BEPS agreement and why is the USTR accusing Canada of going against it? तो the office of the US trade representative, जिसको यूएसटीआर हम कहते हैं, has protested against Canada's decision to impose a digital service tax 3% का on large company that sell various services in Canada. Canada की बड़ी-बड़ी कंपनियां जो कि सर्विस प्रोवाइड कर रही हैं कनाडा में, उनके ऊपर सर्विस टैक्स 3% का लगने वाला है। इसका विरोध किया जा रहा है यूएस ट्रेड रिप्रेजेंटेटिव के द्वारा। The issue of taxing large MNCs has always been a problem among many government. In a meeting of the OECD last year, the OECD G20 base erosion and profit shifting project was agreed upon, wherein large MNC will have to pay tax on certain portion of their profit to the government of the foreign country where they do business. आपको अपने लाभ का कुछ पैसा टैक्स के रूप में देना पड़ेगा। मेन बात यहाँ पर आ जा रही है ये, लेकिन कोई भी कंपनी ऐसा करना नहीं चाहेगी। इसी के इसी के चलते चलते फिर विवाद खड़ा हो जाता है कंपनी और गवर्नमेंट के बीच में। तो to profit, profit to the government of the foreign country where do they business. मान के चलिए अमेजन हमारे यहाँ पर बिजनेस कर रही है तो अमेजन को इंडिया में टैक्स देना पड़ेगा, बात यहाँ से करी जा रही। To be particular companies will have to allocate 25% of the residual profit. 25% residual profit को एलोकेट करना पड़ेगा, ठीक है, as profit earn in the foreign country and pay tax, और टैक्स को पे करना पड़ेगा। The countries also agrees to impose a minimum corporate tax rate of at least 15% on corporation with revenues and profit above a certain threshold level. 15% corporation tax भी देना है।
अब यदि हम यहाँ पर स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर बताया जाता है, देखो the office of the US trade representative USTR shortcut जिसको हम कहते हैं, इसने विरोध किया है। कनाडा ने एक डिसीजन लिया था कि हम इम्पोज करेंगे डिजिटल सर्विस टैक्स तीन परसेंट का बड़ी बड़ी कंपनियों के ऊपर जो कि कनाडा में सर्विस प्रोवाइड कर रही हैं। अब ऐसी कंपनी जिनकी टोटल एनुअल रिवेन्यू है आ, कम से भी कम 850 मिलियन डॉलर की और वो फ़ायदा कमाती हैं लगभग 16 मिलियन डॉलर का। इनके ऊपर हम टैक्स लगाएँगे किसके द्वारा, कौन कहा है? कनाडा की government under the new rule. अब यूएसटीआर जो संगठन है उनका कहना है कि देखो new tax particularly target large US technology business को। इसके अलावा has stated that it would look into ways available under existing bilateral and other trade agreement to retaliate against Canada's action. Other जो नियम कानून है उसकी तरफ भी हम देखने वाले हैं ताकि इससे हम बच सकें। अब आगे इसमें इशू की बात करी जाती है कि आखिर इशू है क्या चीज़, ठीक है। The question of how to tax large multinational corporation. आखिर ये जो मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन है, गूगल है, एप्पल है, फेसबुक है, ठीक है, बिजनेस पूरे वर्ल्ड में कर रही हैं, लेकिन मतलब इसका ये है कि कमाई पूरे देश से कर रही हैं, पूरे वर्ल्ड वर्ल्ड के देशों से कर रही हैं, लेकिन टैक्स कहाँ पर दे रही हैं? जहाँ की ये कंपनियाँ हैं, ठीक है। तो फेसबुक की बात करें चाहे गूगल की बात करें तो ये पैसा कहाँ पर दे रही हैं? अमेरिका में दे रही, टैक्स वहाँ पर दे रही और बाकी बिजनेस कर रही हैं भारत जैसे देशों में। तो इनके ऊपर हम टैक्स कैसे करके लगा सकते हैं? That have their business spread across countries has been a bone of contention among government. Government के बीच में ये चिंता का विषय रहा था। Many multinational companies draw a large share of their revenue and profit from outside their home countries, yet they pay most of their taxes in their home countries. वही तो बात है कि फ़ायदा और रेवेन्यू वो बाहर से बहुत उठा लेती, बहुत कमा लेती, लेकिन टैक्स, ज़्यादातर टैक्स अपनी होम कंट्री को ही पेड करती हैं। अब उनके इसके एग्जाम्पल आप देख सकते हैं फेसबुक, एप्पल और गूगल। ये बिजनेस करती हैं डेवलपिंग कंट्री, विकासशील देश जैसे कि इंडिया और चाइना में, लेकिन ये पे करती हैं most of taxes in the US और in tax shelter such as Ireland.
इसके अलावा many government have try to tax at least a part of profit of this M N C. भाई आप दस रुपये कमा रहे हो हमारे देश से तो कुछ तो फ़ायदा, कुछ तो टैक्स हमें दीजिए, ऐसा गवर्नमेंट की तरफ से चिंता जाहिर की गई थी और ट्राई भी किया गया था। तो Organisation for Economic Cooperation and Development, इसकी मीटिंग होती है कहाँ पर? अक्टूबर के महीने में पिछले साल 2021 में। 136 कंट्रीज़ जिसमें इंक्लूड था कनाडा और United States came to an agreement on how to tax large MNCs. हम आखिर टैक्स लगाएँगे कैसे करके? फिर ये लोग एग्री हो गए। What is known as OECD G twenty base erosion and profit shifting project. तो the large MNCs will have to pay tax on certain portion of their profit. दस रुपये का यदि आपको फ़ायदा हुआ है तो उसका कम से कम एक ही रुपया दे दीजिए, certain portion of their profit to government of the foreign country where do they business. अब particular company will have to allocate 25% of the residual profit, ठीक है, which is defined as profits exceeding 10% of revenue. तो उनको 25% तो रेसिडुअल प्रॉफिट को एलोकेट करना पड़ेगा। इसको दूसरे तरीके से आप देखोगे तो जो प्रॉफिट एक्सीड हो रहा है उसका 10% ऑफ रेवेन्यू का as profit earn in the foreign country and pay tax on this profit, और इस प्रॉफिट के ऊपर उनको टैक्स देना पड़ेगा। अब यदि हम बात करें यूएसटीआर आखिर इसका विरोध क्यों कर रहा है, तो विरोध ऐसा कर रहा है कि भाई देखो, अभी एक साल पहले बीईपीएस का एग्रीमेंट हुआ था जिसमें 136 कंट्री ने अपने सिग्नेचर करे थे। तो उसमें ऐसी बात कही गई थी कि कोई भी देश अपनी तरफ से यूनिलैटरली टैक्स नहीं लगा सकता है, तो आप कैसे टैक्स लगा दे रहे हो। और दूसरी तरफ कनाडा का ये पक्ष है कि भाई यदि आप उस एग्रीमेंट को टाइम फिक्स टाइम पीरियड में पूरा कर लेते हो तो हम ये इस प्रकार का जो टैक्स लगा रहे हैं वो नहीं लगाएँगे। ये बात यहाँ पर बताई जाती है। एक्सप्लेन वाले ही पेज से एक न्यूज़ हम देखने वाले हैं स्विफ्ट से रिलेटेड। स्विफ्ट आखिर है, है क्या चीज़? तो स्विफ्ट जो है एक प्रकार से मैसेज वाला नेटवर्किंग सिस्टम है जिसका यूज़ किया जाता है बैंकों के द्वारा और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के द्वारा पूरे वर्ल्ड लेवल पर, ताकि क्विक और फॉल्टलेस तरीके से एक्सचेंज कर सकें हम इंफॉर्मेशन का। और ये जो इन्फॉर्मेशन है पार्टिकुलर ये रिलेट करती है फाइनेंशियल जो ट्रांजैक्शन होता है उसको।
ठीक है, मतलब कि यदि सौ रुपये का लेन देन हो रहा है ग्लोबली इंडिया और रसिया के बीच में, तो जो मैसेजिंग नेटवर्क है वो फॉल्टलेस हो, इसके अलावा क्विकली हो, जो भी इंफॉर्मेशन है वो किसके माध्यम से होता है? स्विफ्ट के माध्यम से होता है। The Belgium headquartered SWIFT connects more than ग्यारह हज़ार banking and securities organisation in over 200 countries and territories. Headquarter Belgium में है। ये स्विफ्ट जो है कनेक्ट करता है ग्यारह हज़ार बैंकिंग और सिक्योरिटी ऑर्गेनाइजेशन को लगभग 200 से भी ज़्यादा कंट्री और टेरिटरीज में। Each participant on the platform is assigned a unique eight digit SWIFT code. India को भी एक आठ डिजिट का स्विफ्ट कोड मिला होगा यदि इंडिया इसका सदस्य है तो, या फिर बैंक आइडेंटिफिकेशन कोड जिसको हम कहते हैं। अब जैसे कि if a person say in New York with a Citi Bank account want to send money to someone with H S B C account in London, New York से यदि किसी को लंदन में पैसा भेजना है, the payee would have to submit to his bank the London based beneficiary's account number along with the eight digit SWIFT code of the latter's bank. तो जहाँ मुझे भेजना है वहाँ का जो स्विफ्ट डिजिट कोड है वो मुझे अकाउंट नंबर के साथ में ज़रूरी है, सेंड करना ज़रूरी। Citi Citi would then send a SWIFT message to HSBC once that is received and approved. The money would be credited to the requirement. अब उस चीज़ को वेरीफाई किया जाएगा, उस कोड को वेरीफाई होने के बाद पैसा जो है फट से उधर चले जाएगा। तो SWIFT is merely a platform that send message and does not hold any security और फिर मनी। खाली मैसेज भेजता है, अपने पास रुपए पैसा वो होल्ड करके नहीं रखता। It provide standardized and reliable communication to facilitate the transaction.